हेलो अब्रीविन और वेल्कम बैक आज की इस वीडियो में हम बात करने वाल हैं स्मॉलेस नमबर का कंसेप्ट बच्चो को किस तरह समझाए तो अचली वीडियो सुरू करते हैं सर्कल दा स्मॉलेस नमबर इस तरह से एलकेजी में बच्चो को मैथ में सिखाया जाता है जब भी कोई नया टॉपिक आप बच्चो को इंटर्डियूस करा आए तो बच्चो को आप बच्चो की लेंगविज में बात करें या फिर खेल कूट की लेंगविज में बात करें तो बच्चो को वो टॉपिक जल्दी समझ में आता है और बच्ची वो जल्दी सीख भी ले तो सबसे पहले मैंने यहां पर कुछ नंबर्स लिखे हैं इन चार नंबर्स को कमपेर करके बच्चों को स्मॉल नंबर को सरकल करना है तो यह बच्चों को हम किस तरह से समझाएंगे आप बच्चों को बोलेंगे कि बच्चों को ओरली नंबर्स बोलने हैं जैसे 1 2 3 4 खेल रहा है क्या खेल रहे है यह 4 नमबर यह 4 नमबस पक्डम-पकडाई खेल रहे हैं तो जो भी नमबस हम पहले बोल देंगे ऑर confidently जब हम counting करेंगे तब जो नमबर हम पहले बोल देंच तो वो नमबर हो जाएगा गेम से आउट और उसे हम कर देंगे circle, तो अभी हम इन चार नमबर्स के बीच हमारा पकड़म पकड़ाई का खेल start करते है हम नमबर्स बोलेंगे counting स्टार्ट करेंगे 1, 1 यहां पे है, नहीं 2, तू तो यहां पे है 2 तो पकड़ा गया तो तू को हम पकड़ लेंगे और 2 को कर देंगे हम circle यह हो गया out तो smallest number क्या होता है जब आप orally numbers बोलते हो और जो number पहले आता है वो होता है हमारा smallest number अभी हम यहाँ पे तू यह two number हमारा पकड़ा गया इसको हमने circle कर दिया अभी इन 4 numbers के बीच हम दूसरा हमारा खेल फिर से start करेंगे तो चले हम फिर से start करते है one one है यहाँ पे two two भी नहीं है three three भी नहीं है four four तो यहाँ पे है तो four को यहाँ पे हम circle करें नहीं क्योंकि यह तो इस खेल में है ही नहीं तो यह से हम circle कैसे कर सकते हैं खेल तो यह सिर्फ चार numbers ही खेल रहे है तो 4 को हम यहाँ पे नहीं circle कर सकते तो आगे बढ़ते हैं 4 के बाद 5 5 भी नहीं है 6, 7 तो 7 हमने यहाँ पे मिल गया 7 को हमने पकड़ लिया तो 7 को पकड़ते ही हम उसे कर देंगे गेम से out इसे कर दिया हमने circle तो यह भी हो गया out यहाँ पे मैंने अलग sketch pen यूज किया है ताकि बच्चों को समझ में आए बच्ची confused नहीं हो बच्ची कई बार करते हैं उपर अगर उनको 5 मिल गया तो उपर भी वो circle कर देते हैं तो आप उनको इस तरह से समझाएंगे कि यह हमारे गेम में नहीं है तो हम इन चार के बीच ही गेम खेल रहे हैं तो यहाँ पे ही circle होगा इसे हम नहीं out करेंगे तो इसे ही समझाने के लिए मैंने सब नंबर को अलग-अलग sketch pen से यूज किया यह ऐसा आप पहली बार जब सिखा रहे हो तब आप कर सकते हो बाद में वह अगर आप पैंसल से भी लिखके दे रहेंगे तो एक बार अगर उन्हें कंसेट समझ में आ जाए कि स्मॉलेस नंबर की से कहते हैं और कीन चार नंबर को इन चार नंबर को कंपेड करना है तब आप इस तरह से खेल की समझा सकते हो उसके बाद वह फटा फट से आराम से समझ जाएंगे तो यहाँ पर हम खेल स्टार्ट करेंगे वन टू टू ट्री फो फाइट नाइन टैन अरे यहाँ पर तो कोई नंबर ही नहीं तो टैन से आगे बढ़ेंगे हम 11 तो 11 यहाँ पर हमें मिल गया 11 11 तो 11 हमारा पकड़ा गया यह हो गया गेम से आउट इन चार के बीच हम फिर से गेम स्टार्ट करेंगे अँमारा 1 1 नहीं है 2 नहीं है और यहाँ पर है 3 तो 3 को हम गेम से पाहर कर देंगे 3 को हम सेरकल कर देंगे तो यह हो गया out smallest number जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया smallest number क्या होता है counting में जो भी number आपको पहले मिलता है वो होता है तो पैरेंट्स याफी टीचर्स आप बच्चों को इस तरह से गेम केट्रों बच्चों को सिखाएंगे कोई भी कंसेप्ट जब आप नया सिखा रहे हो तो बच्चे जल्दी आपसे सीखेंगी वह आपके साथ पढ़ाई करना भी चाहेंगी और जल्दी उन्हें समझ में आए तो यह था मेरा तरीका बच्चों को स्मॉलेस नंबर इंटर्ड्यूस करवाने का मैं आसा रखते हूं कि आपको इस वीडियो से जरूर है मिली होगी अगर आपको यह वीडियो हैल्फुल लगा हो तो वीडियो को कर दीजेगा एक लाइक बहुत सारा से और चैनल को सब्सक आपकी जिएका थैंक यू फो वाचिंग एंद बबाए